नमस्कार दोस्तों, आपको मेरे चैनल report Panda में। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो के माध्यम से कि पोस्ट ऑफिस की नई ब्याज दरें का ऐलान हो गया है जुलाई 2022 से सितंबर 2022 तक। जैसा कि आप लोगों को मालूम होगा कि भारत सरकार हर तीन महीने में डाकघर यानी पोस्ट ऑफिस की ब्याज दरों में बदलाव करता है। और दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि पोस्ट ऑफिस बैंक की तुलना में सबसे ज़्यादा ब्याज देती है और आपका पैसा भी पूरी तरह हंड्रेड परसेंट सरकारी गारंटी के साथ सुरक्षित होती है। लेकिन कम जानकारी के अभाव में बहुत लोग इसका लाभ नहीं ले पाते हैं। तो दोस्तों आज मैं आपको अपने इस वीडियो के माध्यम से पोस्ट ऑफिस की नई ब्याज दरें जुलाई 2022 से लेकर सितंबर 2022 तक योजना के अनुसार कि पोस्ट ऑफिस की किस योजना में कितना ब्याज दर मिल रहा है अभी, जैसे RD के ऊपर अभी कितना इंटरेस्ट रेट मिल रहा है, PPF के ऊपर कितना इंटरेस्ट रेट मिल रहा है latest, post office monthly income scheme के ऊपर कितना मिल रहा है अभी interest, post office senior citizen saving scheme के ऊपर कितना मिल रहा है अभी इंटरेस्ट। तमाम जानकारी post office new interest rate 2022, post office की नई ब्याज दरें जुलाई से सितंबर 2022 से जुड़ी मैं आपको विस्तार से इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल report Panda को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें। और दोस्तों आप नीचे कमेंट में मुझे अपना शहर का नाम और किस योजना में आप पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं पोस्ट ऑफिस की नई ब्याज दरें के साथ। तो दोस्तों चलिए फटाफट जान लेते हैं पोस्ट ऑफिस की नई ब्याज दरें जुलाई से सितंबर 2022 तक। दोस्तों पहले जान लेते हैं पोस्ट ऑफिस सेविंग्स अकाउंट यानी बचत खाता के ऊपर कितना इंटरेस्ट रेट मिल रहा है अभी लेटेस्ट। पोस्ट ऑफिस बचत खाता, पोस्ट ऑफ-, पोस्ट ऑफिस चेकबुक। तो दोस्तों पोस्ट ऑफिस सेविंग अकाउंट पर अभी चार परसेंट सालाना का ब्याज मिल रहा है। दोस्तों अब जान लेते हैं पोस्ट ऑफिस की दूसरी बचत योजना रेकरिंग डिपॉजिट यानी RD के ऊपर कितना इंटरेस्ट रेट मिल रहा है अभी जुलाई से सितंबर 2022 तक। तो दोस्तों पोस्ट ऑफिस रेकरिंग डिपॉजिट पर अभी 5.8% सालाना का ब्याज मिल रहा है। दोस्तों अगर आप इस रेकरिंग डिपॉजिट में अगर आप पाँच हज़ार रुपया इन्वेस्ट करते हैं पाँच साल के लिए तो आपको मैच्योरिटी जो आपको मिलेगा पाँच साल बाद तीन लाख अड़तालीस हज़ार चार सौ चौरासी रुपया आपको मिलेगा। दोस्तों अब जान लेते हैं post office monthly income scheme M I S यानी मासिक आय योजना के ऊपर कितना इंटरेस्ट रेट मिल रहा है अभी। तो दोस्तों post office monthly income scheme M I S पर अभी सिक्स पॉइंट सिक्स परसेंट का ब्याज मिल रहा है। अगर आप इस स्कीम में दोस्तों एक लाख रुपया जमा करते हैं तो आपको मैच्योरिटी पूरा होने पर पाँच साल के बाद एक लाख तैंतीस हज़ार रुपया मिलेगा। दोस्तों अब जान लेते हैं पोस्ट ऑफिस टाइम डिपॉजिट के ऊपर कितना इंटरेस्ट रेट मिल रहा है अभी। तो दोस्तों टाइम डिपॉजिट एक साल, दो साल, तीन साल और पाँच साल तक के लिए करवा सकते हैं। एक से तीन साल के लिए टाइम डिपॉजिट पर 5.5% का ब्याज मिलेगा।
और वहीं अगर आप पाँच साल के लिए टाइम डिपॉजिट करते हैं तो आपको 6.7% का ब्याज मिलेगा। तो दोस्तों अगर आप इस टाइम डिपॉजिट में एक लाख रुपया इन्वेस्ट करते हैं पाँच साल के लिए तो आपको मैच्योरिटी मिलेगा एक लाख चौंतीस हज़ार तीन सौ पचास रुपया। दोस्तों अब जान लेते हैं पोस्ट ऑफिस किसान विकास पत्र के ऊपर कितना इंटरेस्ट रेट मिल रहा है अभी। तो दोस्तों किसान विकास पत्र पर अभी 6.9% सालाना का ब्याज मिल रहा है, जिसको हम लोग बोलते हैं KVP में 124 माह यानी 10 वर्ष 4 माह में पैसा दुगना हो जाता है। अगर आप एक लाख रुपया जमा करते हैं तो आपको दो लाख मिलेगा। दोस्तों अब जान लेते हैं post office public provident fund, जो कि बहुत फेमस है, तो शॉर्ट में बोलते हैं PPF के ऊपर कितना इंटरेस्ट रेट मिल रहा है अभी। तो दोस्तों पब्लिक प्रोविडेंट फंड इसमें हर साल डेढ़ लाख रुपए तक जमा किया जा सकता है, मैक्सिमम पंद्रह सालों तक। और दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि PPF में जो पैसा जमा करेंगे वो पूरी तरह से टैक्स फ्री होता है। और दोस्तों PPF में अभी सिक्स सेवन पॉइंट वन परसेंट का ब्याज मिल रहा है। तो दोस्तों अगर आप इसमें डेढ़ लाख रुपया जमा करते हैं पंद्रह सालों तक तो इसके ऊपर जो मैच्योरिटी आपको मिलेगा पंद्रह साल बाद उनचालीस लाख चवालीस हज़ार छः सौ रुपया मिलेगा। दोस्तों अब जान लेते हैं post office national saving certificate NSC के ऊपर कितना इंटरेस्ट रेट मिल रहा है अभी। तो दोस्तों नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट NSC, जिसको राष्ट्रीय बचत पत्र बोलते हैं, अगर इसमें आप पाँच सालों के लिए निवेश करते हैं तो पहले तो NSC में जमा पर आपको एटीसी के तहत टैक्स का आपको लाभ मिलेगा, मतलब छूट मिलेगा। और NSC के ऊपर अभी 6.8% का ब्याज मिल रहा है। और दोस्तों इसमें अगर आप एक हज़ार रुपया निवेश करते हैं तो पाँच साल बाद आपको एक हज़ार तीन सौ नवासी रुपया मिलेंगे आपको, यानी तेरह सौ नवासी रुपया मिलेंगे। दोस्तों अब जान लेते हैं post office senior citizen saving scheme के ऊपर कितना इंटरेस्ट मिल रहा है अभी। तो दोस्तों सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम, यह स्कीम साठ वर्ष से अधिक उम्र के लोगों के लिए है। तो अभी इसके ऊपर 7.4% का इंटरेस्ट रेट मिल रहा है। तो दोस्तों अगर आप इस स्कीम में एक लाख रुपया निवेश करते हैं तो आपको हर तिमाही अठारह सौ पचास रुपया आपको मिलेगा ब्याज के तौर पे। दोस्तों अब जान लेते हैं पोस्ट ऑफिस Sukanya समृद्धि योजना एस एस वाई के ऊपर कितना इंटरेस्ट रेट मिल रहा है अभी। तो दोस्तों Sukanya समृद्धि योजना एस एस वाई पर अभी 7.6% का ब्याज मिल रहा है। पंद्रह सालों तक अगर आप एक हज़ार रुपया प्रति माह जमा करते हैं तो इक्कीस वर्ष बाद पाँच लाख दस हज़ार रुपया तीन सौ तिहत्तर रुपया मिलेंगे। तो दोस्तों ये थी पोस्ट ऑफिस के सारे सेविंग स्कीम और पोस्ट ऑफिस की नई ब्याज दरें जुलाई से सितंबर 2022 तक। तो दोस्तों अब आपको सेलेक्ट करना है कि पोस्ट ऑफिस की किस योजना में आपको पैसा इन्वेस्ट करना है। तो दोस्तों अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के बीच, और कुछ डाउट है तो आप कमेंट कर पूछ सकते हैं। और दोस्तों मेरे चैनल report Panda को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.